नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग, बहुत सारा यूथ ढूंढ रहा होगा नेपाल में काम, या फिर अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसमें भी स्ट्रगल करना पड़ रहा होगा। दिक्कत यह है कि स्किल्स की कमी है, साथ ही कुछ नया सोचने की कमी है, जिसे आप नया बिजनेस डाल पाओ या फिर कुछ नया कर पाओ नेपाल में रहते रहते। और इसीलिए मैं शुरू कर रहा हूं NI NEWS पर एक नई सीरीज जो कि है business nepal, जिसमें हम सीखेंगे कुछ स्किल जिससे आप पैसा कमा सकते हो, ग्रो कर सकते हो, साथ साथ एक बिजनेस खड़ा कर सकते हो। क्योंकि नेपाल के बड़े इकॉनमिस्ट साथ साथ दुनिया भर के बड़े इकॉनमिस्ट का यही मानना है कि नेपाल को अगर जल्दी ग्रो करना है तो नेपाल के यूथ वो जॉब लेने से ज्यादा जॉब देने पर ध्यान देते हैं, और इन सब चीजों के लिए हमको नए आइडियाज और नई स्किल्स की जरूरत बहुत ज्यादा है। So this series is all about solutions. लेकिन आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैं क्यों बिजनेस पे ज्ञान दे रहा हूं, तो उन लोग को बता दूं कि मैं भी एक बिजनेस रन करता हूं, मेरी भी एक कंपनी है, तो मुझे थोड़ा बहुत नॉलेज तो है, और मुझे खुद जॉब करने में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब हो या फिर प्राइवेट जॉब हो। And that was in my mind from college time. और शायद मेरे जैसा सोचने वाले कई सारे लोग होंगे नेपाल में जो कि चाहते होंगे कि एक बिजनेस खड़ा किया जाए। तो आज मैं जो बिजनेस के बारे में बताने वाला हूं वो फर्स्ट बिजनेस था जो मैंने ट्राई आउट किया था। तो चलिए करते हैं इस नए साल 2023 की शुरुआत नए स्किल से, नए बिजनेस से और इस सीरीज से। तो हैप्पी न्यू ईयर मेरी तरफ से सारे सब्सक्राइबर्स को और जो भी इस वीडियो को देख रहा है। तो इस वीडियो की स्किल्स में हम सीखेंगे एक नया online store क्रिएट करना, यानी कि एक अपनी दुकान जो कि ऑनलाइन हो। तो इसके थ्रू आप अपनी दुकान को ऑनलाइन ले जा सकते हैं, किसी और की दुकान को भी ऑनलाइन ले जा सकते हैं, या तो आपके पास दोनों ही चीजें नहीं है तो आपके पास एक प्लान है ड्रॉप शिपिंग का। और ये सारे बिजनेस मॉडल कहीं ना कहीं जीरो इन्वेस्टमेंट से शुरू होते हैं, यानी कि आपको पैसे भी बहुत कम खर्च करने हैं, लेकिन आपको सीखना जरूर पड़ेगा। वैसे तो हम लोग इस online store को बहुत सारे प्लेटफॉर्म पर डिफरेंट डिफरेंट बना सकते हैं, लेकिन जो सबसे सरल, सबसे ईजी और सबसे अच्छा आपके लिए जो ऑप्शन होगा वो Shoplazza का होगा, क्योंकि यहां पर है बहुत सारे टूल्स जो कि आपके काम को बहुत ज्यादा इजी करेंगे। तो अभी हम लोग देखते हैं कि कैसे बनाना स्टोर को। उसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना पड़ेगा, जहां पर होगा एक स्पेशल लिंक जो कि मेरा लिंक है। उसको क्लिक करके अगर आप लोग जाते हो तो आपको मिलेगा थर्टी डे का फ्री ट्रायल, जिसके जरिए आप लोग सीख सकते हो कि कैसे एक online store बना सकते हैं। साथ साथ आपको नीचे मिलेगा मेरा कूपन कोड जो कि है shiv15, उसको अगर आप लोग यूज करें तो आपको 15% डिस्काउंट मिलेगा इंस्टेंट। लेकिन अभी हम लोग फ्री में सीख सकते हैं थर्टी डेज तक, तो हम लोग सीखते हैं कि कैसे बनाना online store. तो लिंक से जाने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा जो कि है Shoplazza का इंटरफेस। यहाँ पर आपको स्टार्ट नाउ का बटन दिखेगा, इस स्टार्ट नाउ के बटन पे आप क्लिक करेंगे, वैसे ही आपको दिखेगा sign up, sign up with Google, साथ ही साथ दूसरी तरीके से जहां पर ईमेल वीमेल आप लोग डाल के साइन अप कर सकते हो। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन से साइन अप करो। तो मैं करने वाला साइन अप विद गूगल, और इसको क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, क्रिएट एन अकाउंट दिखेगा हमको, यहाँ पर ईमेल दिखेगा, क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है हमको। तो उसके बाद हमारा एक नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। यहाँ पर आपको दिखेगा स्टेप वन, जहां पर tell us little about yourself. तो यू आर ऑलरेडी सेलिंग, क्या आप पहले से कुछ सेल कर रहे हो? कर रहे हो तो यस कर दो, नहीं कर रहे हो नो कर दो। फिर आप लोग यहाँ पर एडिशनल अपने स्टोर को कहीं और भी सेल करते हो, कोई और प्लेटफॉर्म पे कुछ चीज़ें सेल करना चाहते हो तो आप सारी सेलेक्ट करके रख सकते हो, कहीं और भी सेल कर सकते हो साथ में प्रोडक्ट्स को अपने। फिर उसके बाद do you want to sell your product through drop shipping, yes करना है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर ड्रॉप शिपिंग स्टोर की बात करने वाले हैं।
आपकी करेंटली मंथली इनकम, तो अभी कोई भी रेवेन्यू नहीं होगा तो जीरो डाल दीजिए, है रेवेन्यू तो फिर डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको मिलेगा चूज योर प्रोडक्ट। यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट प्रोडक्ट आपको दिखेंगे, इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो। मैं यहाँ पर बैग की वेबसाइट बनाने वाला हूँ तो मैं बैग डालूंगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको फुल नेम अपना डालना पड़ेगा, यानी अपना नाम डाल दिया, एक फोन नंबर डालना पड़ेगा, साथ ही साथ एक करेक्ट ईमेल भी डालना पड़ेगा। फिर ये पूछेगा आपका एड्रेस, यहाँ पर करेक्ट एड्रेस भी डाल दीजिएगा। फिर आपकी कंट्री पूछेगा, जिप कोड पूछेगा, सिटी पूछेगा और रीजन पूछेगा। तो ये सारी ही इन्फॉर्मेशन भरने के बाद आपको एंटर माई शॉप करना है, तो आपकी शॉप तैयार हो गई, यानी कि आप लोग online store के लिए आ गए हो। तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, ये आपका शॉप का इंटरफेस है। यहाँ पर आपको सारी चीज़ दिखेंगी जहाँ पर आप मैनेज कर सकते हो। तो लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, जो कि होगा ऑर्डर, प्रोडक्ट। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सेटिंग के ऑप्शन पे हमको सबसे पहले जाना है और यहाँ पर हमको सेटिंग्स के अंदर स्टोर इन्फॉर्मेशन पे जाना है। अब स्टोर इन्फॉर्मेशन पे हमको बेसिक चीज़ों को लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखेगा स्टोर नेम। तो यहाँ पर स्टोर नेम आपको चूज़ करना है, आपका बिजनेस जैसा भी हो उसके हिसाब से आपको स्टोर नेम चूज़ करना है। यानी कि अगर मैं यहाँ पर स्टोर खोल रहा हूँ बैग का, तो मैं बैग से रिलेटेड स्टोर नेम रखूँगा। तो यहाँ पर जैसे कि हम लोग अपना स्टोर नेम एनपी बैग रख लिए, लेकिन यहाँ पर जो नीचे लिंक दिख रहा है स्टोर लिंक, तो ये मेरा लिंक है। लेकिन अगर मैं डोमेन नेम खरीद लेता हूँ और उस डोमेन नेम को मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, जैसे W W W dot N P bags dot com मैंने खरीद लिया और उसको मैंने यहाँ लगा दिया, तो ये ज़्यादा क्लीन लगेगा और ज़्यादा अच्छा बिजनेस लगेगा। अब यहाँ पर आप लोग एक पासवर्ड रख सकते हो। यहाँ फिर नीचे आएंगे तो आएगा जनरल सेटिंग, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आपको स्टोर की करेंसी देखने को मिलेगी। अगर आप लोग एक लोकल स्टोर बना रहे हो, जैसे कि आप नेपाल में अगर बना रहे हो, तो यहाँ पे nepali करेंसी रख लेना। अगर आप ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो, यानी कि आप लोग एक दूसरे देश में प्रोडक्ट बेच रहे हो और भी कहीं से उठा के, तो आप लोग जिस देश में बेच रहे हो वहाँ की करेंसी रखना। तो यहाँ पर हमने करेंसी रख ली यूएस डॉलर। फिर टाइम जोन रखेंगे, तो यहाँ पर है तीसरी करेंसी फॉर्मेटिंग। तो इस, इसमें किस तरीके से आप करेंसी रखना चाहते हो, सिक्सटी डॉलर रखना चाहते हो या पॉइंट में रखना चाहते हो, वो चीज़ यहाँ से सेट कर सकते हो, कोई भी चूज़ कर लो आप। तो यहाँ पर फिर आपको दिखेगा एड्रेस, यहाँ पर आपको अपना स्टोर का एड्रेस भर देना। एडिट ऑर्डर आईडी फॉर्मेट, यहाँ पर एक ऑर्डर आईडी के आगे आप लोग प्रीफिक्स दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने एनपी दे दिया। तो ये सारी सेटिंग करके हम लोग सेव का बटन ऊपर दबा देते हैं और सेव कर लेते हैं। तो अब जो नेक्स्ट सेटिंग हम देखेंगे वो लेफ्ट साइड में पेमेंट की सेटिंग। तो जैसे ही आप पेमेंट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा जहां पर आपको करना है क्लिक ऐड पेमेंट मेथड पर, ठीक है, क्योंकि हमको पेमेंट मेथड ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शन दिख जाएंगे, सारे ही कार्ड्स दिख जाएंगे, इंटरनेट बैंकिंग, बैंकिंग, जो भी आपकी कंट्री आपने सेलेक्ट की होगी उसके हिसाब से आपको ऑप्शन दिखेंगे यहाँ पर। तो उनको ऑन करने के लिए आप लोग यहाँ जो सर्विसेज देख रहे हैं उनमें एक्टिवेट का ऑप्शन होगा, जो साथ साथ आपको एक और सर्विस ज़रूर लेनी है जो कि है पेपैल की, क्योंकि पेपाल एक बहुत ट्रस्टेड पेमेंट सर्विस है जो कि फॉरेन में है। तो यहाँ पे हमको सर्च करना है पहले पेपैल। जब पेपैल सर्च करेंगे तो नीचे आपको पेपैल का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करेंगे एक्टिवेट पर। तो यहाँ पर नीचे फिर से आपको फर्दर एक्टिवेट पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको ये पेपैल की वेबसाइट पर ले जाएगा। तो ये पेपैल की वेबसाइट है, यहाँ पर आपको साइन इन करना पड़ेगा, या फिर अगर आपका नहीं है अकाउंट है पेपैल पे तो आप लोग एक नया अकाउंट बना लेना। लेकिन मेरा अकाउंट ऑलरेडी दो है पेपैल पे, बस थोड़ी सी आपको बैंक डिटेल्स और ये सारी चीज़ें डालनी है, आपका पेपैल अकाउंट बन जाएगा जो कि इससे कनेक्ट हो जाएगा। और ये पेपैल की सर्विस इवन सारी ही कंट्रीज़ में है, तो कहीं ना कहीं आप लोग पेपैल की सर्विस से ही सिर्फ सारी ही पेमेंट्स ले सकते हो।
तो इन सारी सर्विसेज को ऑन करने के बाद आपका पेमेंट का काम खत्म हो गया। अब हम लोग आते हैं एक और चीज़ पर जो कि आपको लेफ्ट में देखने को मिलेगी, लीगल पेज। तो यहाँ पर जैसे लीगल पेज आप क्लिक करेंगे आपको बहुत सारे पेज दिखेंगे। तो यहाँ पर आपको जो पेज दिखेगा सबसे पहला होगा रिफंड पॉलिसी का। इस रिफंड पॉलिसी के पेज पे आप लोग देखेंगे यहाँ साइड में लेफ्ट साइड पर, सॉरी राइट साइड पर आपको जनरेट डिफॉल्ट टेम्पलेट होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो एक पूरा सा आर्टिकल टाइप का लिख के आ जाएगा ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर आप लोग सिर्फ थोड़ा बहुत एडिट करो कि आपकी क्या रिफंड पॉलिसी रहने वाली है आपके स्टोर की। बीस दिन में रिफंड कर सकते हो, दस दिन में रिफंड कर सकते हो, जो भी है। यहाँ मैं बीस दिन का एडिट कर देता हूँ, आपका पूरा पेज तैयार हो गया। फिर वैसे ही आपको प्राइवेसी पॉलिसी का भी देखने को मिलेगा पेज, और यहाँ पर टर्म और सर्विस का भी वैसा ही पेज देखने को मिलेगा। तो जनरेट कर लीजिए टेम्पलेट। तो अभी हम लोग कुछ स्टोर के बैकएंड पर काम कर रहे थे, अब हम देखते हैं कि स्टोर कैसा दिखेगा, मतलब आगे से कैसा दिखने वाला है। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा, यहाँ पर लेफ्ट साइड में ऑप्शन है online store, और online store पर जाते ही आपको कुछ ऐसा थीम देखने को मिलेगा। यहाँ पर एनपी बैग भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम एक एनपी बैग का लोगो बना सकते हैं, उसको हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। यूजुअली कैनवा पर आप बहुत जल्दी और बहुत आसानी से ऐसी चीज़ें कर सकते हो। तो लोगों के बाद यहाँ पर आप जैसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको देखने को मिलेगी बहुत सारी थीम्स, और ये सारी ही थीम एकदम बनी बनाई है, यानी कि आपको पूरी जो वेबसाइट का डिज़ाइन मिलेगा वो बना बनाया मिलेगा। उसमें आप बहुत सारे चेंजेस भी कर सकते हो, कलर या फिर उसका साइज वाइज चेंज कर सकते हो इजीली, और वो भी ड्रैग एंड ड्रॉप हो गया, यानी कि आपको कोई प्रोग्रामिंग करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ खिसकाना है उठा उठा के। तो यहाँ पर ये जो थीम दिख रही है मून की, ये काफ़ी अच्छी थीम दिख रही है बैग के लिए। तो यहाँ पर हम प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो हम लोग इसको पूरा देख सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी दिखेगी, जो कि बैग्स मेरा स्टोर है तो मैं इसको भी यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आप कोई भी थीम सेलेक्ट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि आप बैग ले रहे हो तो बैग की थीम लो, आप उसको कस्टमाइज़ कर लो, उसमें बैग्स की फ़ोटोज़ लगा लो, तो बस स्ट्रक्चर आपका वैसा रह जाएगा, लेकिन आपकी थीम पूरी कन्वर्ट हो जाएगी बैग की थीम की तरह। तो यहाँ पर एक ये थीम मुझे सही लग रही है अभी, ऐड थीम तो लाइब्रेरी कर लेता हूँ, ये बैग से भी रिलेटेड लग रही है और लाइफस्टाइल की है, ऐड टू थीम लाइब्रेरी करते हैं, यस करते हैं। तो ऊपर हमको देखने को मिलेगा यहाँ पर पब्लिश, पब्लिश पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो थीम है हमारी देखो ऊपर चेंज हो गई, और ये हमारी जो थीम मैंने लगाई थी वैसी हो गई है। तो उसके बाद हम लोग ऊपर क्लिक करते हैं व्यू योर स्टोर। अब हमारा स्टोर कैसा चेंज हो गया इस थीम को लगाने के बाद वो देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे चेंज हो गए हैं, ऐसे स्लाइडर इमेज आने वाली है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स आने वाले हैं। तो यहाँ पर हम सारी चीज़ों को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग ने बेसिक चीज़ें स्टोर की होती हैं वो हम लोग ने सेट कर ली है, अभी थीम सेलेक्ट कर ली, लेकिन हमारे पास प्रोडक्ट नहीं है जो हम लोग ऐड करें। तो ड्रॉप शिपिंग है तो हम लोग ड्रॉप शिपिंग में बेसिकली प्रोडक्ट कहाँ से लेंगे जिससे हम लोग का खर्चा ही ना हो। तो ड्रॉप शिपिंग का मतलब ही होता है कि आप किसी दूसरी वेबसाइट से प्रोडक्ट उठाओ, और उसके लिए सबसे अच्छी वेबसाइट जो आपको मिलेंगी वो होंगी चाइनीज़ वेबसाइट, जो कि आपको मिलेंगी अली एक्सप्रेस और बहुत सारी ऐसी ही डिफरेंट वेबसाइट। तो वहाँ पर जो आइटम होगा वो काफ़ी ज़्यादा चीप होगा, काफ़ी सस्ता होगा। उसको हम लोग क्या करेंगे, अपनी वेबसाइट पर डालेंगे और उसको महंगे दामों पर बेचेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही हम लोग अली एक्सप्रेस में जाएंगे, यहाँ पर हम लोग को डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे। तो आप स्टोर जिस चीज़ का बनाना चाहते हो वो प्रोडक्ट यहाँ से उठा लो। मैं बैग्स का बनाना चाहता हूँ तो मैं बैग सर्च करूँगा, तो यहाँ पर जो सबसे अच्छा होगा, जिसकी रेटिंग भी अच्छी है और जो बैग भी अच्छा देखने में लग रहा है, उनको हम सेलेक्ट करेंगे जो हमारे स्टोर पर ज़्यादा बिकने के चांसेस होंगे।
तो यहाँ पर ये 1621 का बैग अच्छा लग रहा है, इसको हम लोग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जो आपको इमेज दिख रही है इसको डायरेक्टली हम लोग सेव करने वाले हैं। तो इनकी सारी इमेज हम लोग ले लेते हैं जो हमको रिक्वायरमेंट है, ठीक है। फिर यहाँ से हम लोग डिस्क्रिप्शन भी इनका कॉपी कर लेते हैं, साथ ही साथ इस प्रोडक्ट के बारे में जो चीज़ें हैं वो सब हम लोग कॉपी कर लेते हैं और एक जगह पर लिस्ट बनाते जाएंगे। अब ये प्रोडक्ट मान लो 1600 का बिक रहा है, इसको हम लोग 5000 का बेचेंगे और वहाँ पर अगर हमको ये सेल मिलती है तो हम लोग यहाँ पर आएंगे और वो जो सेम ऑर्डर हमारे पास आया उस ऑर्डर की डिटेल यहाँ डालेंगे, यहाँ से हम उस कस्टमर को भेज देंगे। तो कुछ ऐसे ही काम करता है ड्रॉप शिपिंग का मेथड। तो करीबन 10 या 15 ऐसे ही अच्छे प्रोडक्ट्स ले लीजिए जो कि आपकी वेबसाइट पर ज़्यादा अच्छे लगे। तो अभी हम लोग को प्रोडक्ट्स तो मिल चुके हैं, तो हम लोग अपनी ऑनलाइन दुकान को यानी कि online store को थोड़ा बेहतर करते हैं, थोड़ा अच्छा करते हैं। तो अभी हम लोग फिर अपने online store पर जाते हैं, जो सबसे पहला थीम है वहाँ पर जाते हैं। यहाँ पर हमको कस्टमाइज़ का बटन दिखेगा, इस कस्टमाइज़ के बटन पर हम लोग क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, स्टोर को बेहतर बना सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो इमेज दिख रही है स्लाइडर इमेज, ऊपर हमारा लोगो दिख रहा है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जो लोगो बनाया था वो यहाँ पर डालते हैं। तो यहाँ पर एनपी बैग पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक कुछ ऐसा खुलेगा, यहाँ पर इमेज जो खुलेगी, यहाँ पर हम लोग अपने लोगो को अपलोड करेंगे और ये हमारा लोगो कुछ ऐसा दिख रहा है, देख सकते हैं आप लोग। अब हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं अपने वेबसाइट पर, तो यहाँ पर हमको जो इमेज विद टेक्स्ट दिख रहा है इसको हम लोग चेंज करेंगे और यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे न्यू कलेक्शन लिख देते हैं। अब ये जो बटन दिख रहा है इसको भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कलर, यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं रेड कलर। तो ये हमारे लोगो से मैच कर रहा है तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो थीम मैच कर रही है लोगों के साथ। फिर यहाँ पर हम लोग नीचे आते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट कॉलम विद इमेज दिख रहा है, इसका भी नाम हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं बेस्ट सेलर। तो ये बेसिक हम लोग टेक्स्ट चेंज कर लिया है। अभी हम लोग को प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है इस पर लगाने के लिए, तो हम लोग प्रोडक्ट को जो हम लोग ने सेलेक्ट किया था उनको हम लोग लिस्ट करते हैं। तो अब हम लोग आते हैं प्रोडक्ट्स पे और प्रोडक्ट्स में ऑल प्रोडक्ट्स पे आएंगे तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर प्रोडक्ट को लिस्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले हम लोग बनाते हैं कलेक्शन। कलेक्शन यानी कि हमारे कौन कौन से कलेक्शन हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बैग की वेबसाइट बना रहा हूँ, तो यहाँ बैग के डिफरेंट कलेक्शन हो सकते हैं, जैसे कि लेडीज़ बैग हो गया है ना, पार्टी बैग हो गया। तो यहाँ पर मैं कलेक्शन बनाता हूँ। अभी हम लोग रैंडमली जल्दी जल्दी से कुछ बना देते हैं और यहाँ पर आप लोग इमेज भी लगा सकते हैं कलेक्शन की। थोड़ा सा आप लोग को यहाँ डिस्क्रिप्शन भी डालना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन में अच्छे टैग्स वर्ड्स यूज़ करिएगा। यहाँ पर जो अपलोड इमेज का सेक्शन है, यहाँ पर आप लोग इमेज अपलोड कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको इस एसईओ एडिट करने का भी होगा, यहाँ एसईओ ज़रूर एडिट कर लीजिएगा क्योंकि एसईओ से आपका सर्च रिजल्ट में ये चीज़ें आने के ज़्यादा चांसेस है। तो दूसरा कलेक्शन बना लेते हैं पार्टी बैग्स का। तो हमारे कलेक्शन तो बन चुके हैं, अब हम लोग को प्रोडक्ट को लिस्ट करना है क्योंकि एक स्टोर में प्रोडक्ट्स नहीं होंगे तो लोग खरीदेंगे क्या। तो आपके स्टोर के या फिर आपके बिजनेस के या फिर आपके ड्रॉप शिपिंग के जो भी प्रोडक्ट्स हों वो आप लोग आराम से लिस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रोडक्ट्स में ऑल प्रोडक्ट्स को जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसा पेज आएगा जहाँ पे लिखा होगा क्रिएट प्रोडक्ट। जैसे आप लोग क्रिएट प्रोडक्ट पर करेंगे यहाँ पर टाइटल आएगा। हूँ टाइटल देता हूँ winter women hand bag female, सब टाइटल दे देता हूँ कुछ भी, लेदर वेदर का बैग है, high quality important material, description कुछ पेस्ट कर देता हूँ जो भी हमने उठाया था। मेक श्योर कि डिस्क्रिप्शन काफ़ी अच्छा लिखना है क्योंकि डिस्क्रिप्शन पे ही ज़्यादातर कस्टमर फोकस करता है कि प्रोडक्ट कैसा है। यहाँ पर साइज़ वाइज तो हम लोग वहाँ से उठा लिए तो जो कॉपी करना है, लेकिन उसको आप लोग बेटर करना तो बेटर सेल के चांसेस होंगे। साथ ही साथ एस पी यू नंबर में आप लोग को एक नंबर डालना होता है जो कि आपका प्रोडक्ट का नंबर है वो आप लोग को इंटरनली काम आएगा, डाल सकते हो खुद ही। फिर यहाँ पर कैटेगरी, कलेक्शन, कलेक्शन में कोई भी कलेक्शन डाल सकते हो। हम लोग इसको किसमें कर देते हैं, यही कलेक्शन है जो कि हम लोग पहले बनाए थे, तो हम लोग इसको पार्टी बैग में डाल देते हैं या फिर लेडीज़ बैग में डाल देते हैं, उसके बाद कंफर्म कर देते हैं। यहाँ पर आपको टैक्स मिलेंगे, टैक्स भर देना, वेंडर का डिटेल भरना चाहो तो भर देना कि किस वेंडर से लिया, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है ये सब भरने की, ठीक है। फिर एसईओ जो है नीचे आपको दिख रहा है, एसईओ ज़रूर कर लेना, वहाँ पर जो टाइटल टैग्स है वो सब डाल लेना, जिससे आपका सर्च रिजल्ट में आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग को जब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इमेज पूछेगा, तो हाँ अपने बैग की हम लोग इमेज सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हम लोग अपलोड करेंगे अपने बैग की इमेज, फिर हम लोग उसको इंसर्ट कर देंगे। जितनी ज़्यादा इमेज होंगी उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट एंगल से कस्टमर को इमेज देखने को मिलेंगी प्रोडक्ट कैसा है। और यहाँ पर नीचे वेरिएंट पूछ रहा है सिंगल, तो हमने सिंगल डाल दिया है क्योंकि मल्टी मतलब कि आप लोग के पास डिफरेंट इसके कलर हैं तो मल्टी वेरिएंट में डाल देना। इन्वेंट्री पूछ रहा है, इन्वेंट्री ट्रैकर पे भी आप टिक कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो, आपकी मर्जी। फिर यहाँ पर प्राइस रखना है, सेवेंटी डॉलर का बेच रहे हो, मैं यहाँ पर रैंडम रख देता हूँ जल्दी जल्दी में जो भी रख सकते हैं, एक सौ बीस मैंने रख दिया। कॉस्ट प्राइस मैंने सत्तर रख दिया है, वेट कर दिया है, जो भी हो आपका वेट वेट वहाँ पे देख लीजिएगा, वही भर दीजिएगा। तो ये मैं रैंडम कर रही हूँ, ये सब चीज़ें आप भर सकते हो जैसा आपका प्रोडक्ट हो। प्राइस हम लोग रखते हैं, उसके बाद हम लोग सेव कर दिया। जैसे हम लोग ने सेव किया तो यहाँ यहाँ पर हम लोगों का सबसे पहला प्रोडक्ट आ गया, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिस्ट हो गया। ऐसे ही हमने दूसरा प्रोडक्ट लिस्ट कर लिया है और वैसे ही हम लोग एक तीसरा प्रोडक्ट भी लिस्ट कर लेंगे। तो सारे प्रोडक्ट हमारे लिस्ट हो गए जितने मैंने तीन लिए थे। तो मैंने अपने तीन प्रोडक्ट किए, आप लोग अपने जितने भी प्रोडक्ट हो सारे कर लेना। तो अब हम लोग बैक चलते हैं और देखते हैं कि अपने स्टोर पे हम लोग कैसे इन प्रोडक्ट्स को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग online store पर आ गए हैं। यहाँ पर हम लोग फिर से कस्टमाइज़ पे जाते हैं क्योंकि हम लोग को कुछ चेंजेस करने हैं। अब यहाँ पर इमेज स्लाइडर है, ये इमेज बैक से रिलेटेड नहीं है तो हम लोग यहाँ इमेज चेंज कर देते हैं। हमने कुछ डाउनलोड किए हैं इमेज, यहाँ पर एडिट इमेज कर सकते हैं, चेंज पे चेंज पे क्लिक करते हैं, चेंज इमेज। तो यहाँ से हम लोग अपलोड करके यहाँ पर डाल देते हैं। तो ये हमारी एक इमेज हो गई। ये डेस्कटॉप पे है, नीचे मोबाइल इमेज है, तो मोबाइल में भी चेंज करके सेम इमेज डाल दो, अगर सेम चाहिए या डिफरेंट चाहिए डिफरेंट डाल दो। ये दो ऊपर की लग गई। ऐड इमेज भी कर सकते हो आप लोग, तीन चार जितनी स्लाइडर इमेज डालने हैं, जैसे कि डिस्काउंट के लिए डालना है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट या फिर कोई सेल चल रही है तो उसकी इमेज आप लोग स्पेशल से डाल सकते हो। सेव ड्राफ्ट करने के बाद जैसे हम पब्लिक करेंगे तो पब्लिक करने पर स्टोर लाइव हो जाएगा, तो ध्यान में रखो। अब लोग अपने स्टोर में थोड़ा सा नीचे आते हैं एनपी बैग्स पे, तो यहाँ पे हर चीज़ आप लोग डाल सकते हो, चेंज कर सकते हो जो भी टेक्स्ट दिख रहा है। यहाँ पर न्यू कलेक्शन हम लोग ने जो बनाया था वो है, अभी ये ऑप्शनल बटन दिख रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर इमेज भी हम लोग पहले चेंज कर लेते हैं। इमेज यहाँ पर ये वाली लगा देते हैं बैक से रिलेटेड। ये जो ऑप्शनल बटन दिख रहा है इसको हम लोग चेंज कर देते हैं, इसको कुछ भी कर देते हैं। यहाँ पर हम बाई नाउ कर देते हैं, तो ये बाई नाउ हो गया है। और इसमें जो लिंक है, बटन का लिंक, वो आप लोग यहाँ पर दिख रहा है ना, जो लिंक है टारगेट लिंक पे आप भेज सकते हैं। तो जैसे ही कोई क्लिक करेगा इस बटन पे तो वो पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग फिर लेफ्ट साइड में सारी चीज़ें दिखेंगी। फिर लेफ्ट साइड में हमको यहाँ पे प्रोडक्ट दिख रहा है। अब हम लोग ने प्रोडक्ट जो लिस्ट किए हैं वो सारे दिख रहे हैं। तो यहाँ से हम लोग कोई सा भी विंटर वुमेन हेड या फिर स्टाइलो गर्ल बैग यहाँ पर डाल लेते हैं। तो ये हमारा बैग दिख रहा है। तो ये सारी चीज़ें अपने आप उठा लेगा वो। फिर हम लोग यहाँ पे यही सेक्शन कॉपी करते हैं, उसके बाद एक और सेक्शन यहाँ पर डाल देते हैं, जिसे हम लोग यहाँ पर एक और प्रोडक्ट लिस्ट कर लें। तो यहाँ पर हम लोग फिर से इसको चेंज करेंगे जो कॉपी कर करा है। यहाँ पर हम लोग दूसरा प्रोडक्ट डालेंगे। अब चेंज प्रोडक्ट विंटर वुमेन वाला डाल दिया, ठीक है। तो ये विंटर वुमेन आ गया, ऊपर स्टाइलो बैग हो गया और नीचे विंटर, इसको सेव कर दिया हमने। अभी न्यू कलेक्शन हो गया, ये ये हो गया। बेस्ट सेलर्स में यहाँ पर बाद में चेंज कर देंगे, अगर आपको चेंज करना हो चेंज कर लो, मैं दिखा रहा हूँ सिर्फ, ऐसे ही चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर इमेज है, इनको चेंज कर लें, हमारे पास इमेज पड़ी हुई है, तो ये शायद ये दोनों इमेज हम लोग चेंज कर देते हैं फटाक से। तो ये जो फीचर कलेक्शन है, यहाँ पर हम लोग कलेक्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, जो कलेक्शन हमने बनाया था वो कलेक्शन हम यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जिस कलेक्शन में जितने प्रोडक्ट होंगे वो दिखेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर कितने प्रोडक्ट दिखें, चार, तीन, दो या एक, तीन हमारे पास अभी पड़े हुए हैं तो तीन ही कर लेते हैं, तो तीन दिखेंगे यहाँ पर। फिर सेव कर लेते हैं, सेव ड्राफ्ट। ये प्रोडक्ट आपको दिखेंगे नहीं, ऑल प्रोडक्ट पे जाना है, एक्टिव में जो स्लाइडर है इसको हम लोग को ग्रीन करना पड़ेगा, तभी ये प्रोडक्ट एक्टिव होंगे, तभी आपको दिखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग इसको एक्टिव कर लेते हैं, कंफर्म। तो तीनों को हम लोग कंफर्म कर लेते हैं। अब यहाँ से हम लोग साइट पर ये प्रोडक्ट देखने लगेंगे। तो एक तरह से हमने प्रोडक्ट भी लिस्ट कर लिया, अपनी साइट बना ली और सारा ही काम कर लिया। तो अब हम लोग जाते हैं व्यू स्टोर पर। तो यहाँ पर हम लोग को सारा स्टोर हम लोग ने जो चेंजेस किए हैं वो दिख रहा है, एनपी बैग्स और ये वो स्टाइलोगल बैग, फिर अपना winter women hand bag female, और सबका वैसे ही प्राइस दिख रहा है, वैसे ही हमारी फ़ोटोज़ आ गई, वैसे ही हमारी यहाँ पर नीचे फीचर कलेक्शन में भी तीनों बैग हमारे दिख रहे हैं। तो एक खूबसूरत बैक वेबसाइट दिख रही है। ऐसे आप लोग बहुत सारी डिफरेंट कैटेगरी की वेबसाइट बना सकते हो और ड्रॉप शिपिंग कर सकते हो। अब यहाँ से देखते हैं हम लोग प्रोडक्ट कैसे ख़रीद सकते हैं, कैसे चेकआउट पेज दिख रहा है। तो यहाँ पर हम लोग जैसे जाते हैं इस वाले प्रोडक्ट पर, तो यहाँ पर हम लोग जाते हैं स्टाइलो गर्ल बैग पे, शॉप नाउ करते हैं और यहाँ पर कुछ ऐसा देखो पेज दिखता है, ऐड टू कार्ट करते हैं। तो ये हमारा शॉपिंग कार्ट में आ गया। चेकआउट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारी डिटेल और आ गई, एनपी बैग, यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, ईमेल, शिपिंग एड्रेस डालना है। तो जो कस्टमर होगा वो ये सब यहाँ पे डालेगा और उसके बाद सेव करेगा इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर टोटल उसको सिक्सटी डॉलर का दिख रहा है बैग। नेक्स्ट पेज है शिपिंग का, उसके बाद पेमेंट का, तो पेमेंट कर देगा जो भी पेमेंट ऑप्शन आपने चूज़ किया होगा। अब ये प्रोडक्ट आपको दिखेंगे कहाँ, ओवरव्यू पे। यहाँ पर आपको जितनी भी चीज़ें वो दिखने वाली हैं, जितने भी ऑर्डर फुलफिल हुए हैं, जितने भी पेमेंट हुए हैं और जितने भी आपके ऑर्डर आए हैं आज, कल, यस्टरडे, सात दिन पहले, सारी ही जो ट्रैकिंग है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी और यहीं से आप लोग सारी ही चीज़ें हैंडल करोगे। तो मान लेते हैं कि एक ऑर्डर आता है जो कि हम लोग को फुलफिल करना है। अब हम लोग ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं तो हम लोग कैसे ऑर्डर को फुलफिल करेंगे। अगर मेरा बिजनेस होता कि मान लो मेरी मिठाई की दुकान है और मेरे पास ऑर्डर आता है कि एक किलो लड्डू देना है, तो मैं तो भाई पैक करूँगा लड्डू और पैक किया, जो भी कस्टमर की डिटेल आई उसको सेंड कर दिया अपने पार्सल से। लेकिन अब हमारे पास ड्रॉप शिपिंग का एक ऑर्डर है तो हमको करना क्या है। देखो ड्रॉप शिपिंग का जैसे ही हमको एक ऑर्डर आता है तो हमको यहाँ पर कस्टमर का पेमेंट भी मिल गया। तो मान लो तीन हज़ार रुपये का पेमेंट मिला और वो जो कस्टमर की डिटेल होंगी जो जहाँ पर उसको प्रोडक्ट भेजना है वो उठाएंगे हम लोग, वहाँ पर उसके लिए ऑर्डर प्लेस करेंगे उस थर्ड पार्टी वेबसाइट पर, क्योंकि कस्टमर ने हमको तीन हज़ार रुपये पहले ही दे चुके थे और यहाँ पर प्रोडक्ट सिर्फ दो सौ रुपये का है। हमने उसी पैसे में से दो सौ रुपये निकाले, इन इनको यहाँ पर ऑर्डर प्लेस किया, उसके लिए कस्टमर तक प्रोडक्ट अब अली एक्सप्रेस या फिर जो थर्ड पार्टी वेबसाइट है वो भेजेगी, हमसे मतलब ही नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारा अकाउंट है अली एक्सप्रेस पे, वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि शिप हो गया तो ट्रैकिंग आईडी मिल जाएगी, वही ट्रैकिंग आईडी हम लोग यहाँ पर पेस्ट कर देंगे कस्टमर की ट्रैकिंग आईडी पे जो कि हमारी वेबसाइट पे होगा। तो बस सीधे हम लोग ट्रैकिंग आईडी वहाँ से उठा के पेस्ट कर दिया, तो सीधे सीधे यहाँ पर हम लोग का अट्ठाईस सौ रुपये का प्रॉफिट।
तो ऐसे ही कुछ काम करता है ड्रॉप शिपिंग का ये मेथड। तो यहाँ पर आपको Shoplazza पे कुछ और ऐप्स भी देखने को मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट। यहाँ पे ऐप सेक्शन जैसे ही आप लोग जाओगे तो डिफरेंट डिफरेंट जो ऐप्स दिख रहे हैं ये सब बहुत यूजफुल ऐप हैं। तो ऐसे ही कहीं ना कहीं आप लोग online store बना सकते हो और इन online store से आप लोग तीन तरीके से प्रॉफिट कमा सकते हो। सबसे पहला प्रॉफिट कि आप लोग दूसरों के लिए स्टोर ऐसे ऑनलाइन बना सकते हो, जो डिफरेंट बिजनेस चल रहे हैं NEPAL में उनके लिए स्टोर बना लो और उनसे चार्जेस ले सकते हो अच्छे खासे उनके स्टोर को मैनेज करने का। महीने का पंद्रह बीस हज़ार आप लोग उनकी सेल्स के हिसाब से ऑर्डर ले सकते हो और आप लोग यहाँ पर फटाक से उनके लिए स्टोर बना सकते हो, जिसके लिए आपको बहुत कम मेहनत भी करनी पड़ेगी। साथ ही साथ आपको अगर कोई प्रॉब्लम भी होती है तो आपको डिफरेंट सपोर्ट मिल जाएगा और सारी चीज़ें ईजी भी हैं, सब उठा के रखनी है, कोई कोडिंग या फिर कुछ करना ही नहीं है। दूसरी चीज़, आप लोग का अगर अपना ही बिजनेस है तो आप लोकल लेवल पर उसको ऑनलाइन ले जा सकते हो, जिससे आप लोग वहीं पर ज़्यादा सेल कर सकते हो। तो अगर आपकी अपना बिजनेस है तो उसको भी ऑनलाइन लेके जाओ और ज़्यादा सेल करो। और तीसरा टाइट और टेस्टेड मेथड है ड्रॉप शिपिंग का, जिसको बहुत सारे लोग करते हैं और इससे लाखों करोड़ों रुपए कमाते हैं। तो business nepal की पहली इस वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको ये थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ इस पर कमेंट करिएगा, इस पर लाइक करिए, जिससे मेरा मोटिवेशन और ज़्यादा बूस्ट करे, जिससे मैं आप लोग के लिए ऐसी वीडियो बनाता रहूँ और हम लोग कुछ स्किल सीखते रहें इस नए साल में और आगे आने वाले सालों में। तो साथ ही मैंने जो स्टोर अभी बनाया है वो लाइव है, तो आप लोग उसको जाकर देख सकते हो उसी लिंक पर जो नीचे दिया हुआ है। तो आशा करते हैं कि आप लोग इससे बहुत सारे स्टोर बनाओगे और बहुत सारे स्टोर बेचोगे और एक बिजनेस खड़ा कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। NI NEWS।